आज Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर अपने सभी गणित, रसायन विज्ञान, भौतिक विज्ञान और जीव विज्ञान के डाउट्स का करो सफाया। बस प्रश्न की फोटो खींचो, एक ही प्रश्न को क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। अभी डाउनलोड करें।
हेलो, प्रश्न है यहाँ पर कि F1 द्विसंकर मक्खियों में टेस्ट संकरण कराने पर पुनः संयोजक प्रकार की संतति की अपेक्षा पैतृक प्रकार की संतति अधिक उत्पन्न होती है, दर्शाता है कि यहाँ पर क्या होता है, जब द्विसंकर मक्खियों में टेस्ट संकरण कराया गया है ना, तो टेस्ट संकरण कराने पर क्या होता है, यहाँ पर जो F1 में यहाँ पर जो संतान मिल रहा है मुख्य रूप से कहता है कि इसमें पुनः संयोजक की अपेक्षा पैतृक प्रकार की संतति उत्पन्न होती है, यानी कि अधिक संतान कैसा है, यह पैतृक प्रकार की, की जो संतान है इसकी संख्या अधिक है, है ना। जबकि recombinant टाइप का यानी कि जो पुनः संयोजक लक्षण वाले संतान होंगे, है ना, इसकी संख्या क्या है, कम है। तो इसका कारण क्या हो सकता है, अगर इसका हम लोग कारण देखें तो इसका मुख्य कारण ये हो सकता है सहलग्नता, है ना। सहलग्नता के कारण ही पैतृक प्रकार के जो संतान होते हैं, जो पैतृक लक्षण होते हैं, वह ज्यादा आता है। सहलग्नता होने का मतलब क्या है कि इसका मतलब है कि एक ही गुणसूत्र पर, एक ही गुणसूत्र पर क्या होंगे, जो पैतृक लक्षण वाले जीन होंगे, पैतृक लक्षण वाले जीन काफी नजदीक होंगे, यानी एक दूसरे से काफी सटे सटे होंगे, है ना। ऐसी स्थिति में क्या होता है, युग्मक बनते समय, है ना, युग्मक बनते समय या फिर क्रॉसिंग ओवर होते समय यह जीन अलग नहीं होता है। यह जीन क्या हुआ, अलग अलग नहीं हुआ। तो नहीं हुआ तो इसका मतलब ये क्या हुआ, साथ साथ रह गया, और जब साथ साथ रह जाएगा तो क्या होगा, पैतृक प्रकार का संतान ज्यादा आएगा, है ना। जहां जहां अलग हो गया होगा वहां पर थोड़ी मात्रा में पुनः संयोजक संतान भी उत्पन्न हुआ होगा। तो यहाँ पर देखते हैं विकल्प में क्या कहता है। तो यहाँ पर पहला विकल्प जो कहता है कि अर्धसूत्री विभाजन के दौरान गुणसूत्र अलग नहीं हो पाए, तो यहाँ गुणसूत्र तो अलग होगा ही, है ना, गुणसूत्र अलग हो ही जाएगा। यहाँ पर जीन की बात है, जीन अलग अगर हो जाएगा तो पुनः संयोजक होगा, जीन अलग नहीं हो पाएगा तो संलग्नता होगा, तो ये हमारा जवाब नहीं होगा। दोनों जीन जुड़े हुए, यानी एक मतलब काफी एक दूसरे के नजदीक है और समान गुणसूत्र यानी एक ही गुणसूत्र पर स्थित है, तो हमारा ये वाला जो लक्षण जिसके कारण संलग्नता होती है उसको ये बता रहा है कि ऐसा होता है, तो ये हमारा सही होगा क्योंकि दोनों जीन जुड़े हुए हैं, है ना, यानी काफी नजदीक है और समान गुणसूत्र पर स्थित है, इसलिए इसमें संलग्नता होने की भरपूर संभावना है। तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, पैतृक लक्षण ज्यादा उत्पन्न होंगे। दोनों गुण एक से अधिक जीन के द्वारा नियंत्रित किया जाता है, ये भी नहीं संभव है, और जीन दो भिन्न गुणसूत्र पर स्थित होते हैं, ये भी नहीं, तो और अलग हो जाएगा, है ना। तो सही उत्तर कौन सा होगा, ये दूसरा नंबर ये उत्तर होगा।
कक्षा छठी से बारहवीं से लेकर NEET I I T JEE वो एडवांस के लेवल तक एक करोड़ से ज्यादा छात्रों का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp करें अपने सारे डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।